वन प्लस ने गाइस फाइनली अपना ऑक्सीजन ओएस 15 का अपडेट है वो ग्लोबली लॉन्च कर दिया है और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ColorOS 15 के कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में, क्योंकि ऑक्सीजन ओएस 15 और ColorOS 15 का अपडेट है वो आपको इंडिया में दोनों सेम ही देखने को मिलेंगे। प्लस आपको कौन कौन से डिफरेंसेस मिलेंगे इन दोनों अपडेट के अंदर आगे हम लोग बात करने वाले। सो वीडियो आपको ये पसंद आती है आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। सभी इंफॉर्मेशन आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी गई है ओप्पो के टेलीग्राम चैनल के अंदर, तो इसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो फाइनली वन प्लस की तरफ से अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट कर दिया गया है और आपको एक सबसे बड़ा जो डिफरेंस है ना वो यहाँ पर मिलेगा ColorOS 15 update के अंदर और ऑक्सीजन ओएस 15 अपडेट के अंदर। सभी लोगों को यहाँ पर यह शिकायत रहती है कि ये दोनों जो अपडेट है वो सेम एकदम नजर आते हैं, पता ही नहीं चलता है कि कौन सा स्मार्टफोन है वो हम लोग यूज कर रहे हैं। तो आप लोग इस बार देख सकते हो कंट्रोल सेंटर है उसके अंदर वन प्लस ने एक काफी मेन डिफरेंस है ना वो यहाँ पर क्रिएट किया है कि आप लोगों के जो ब्राइटनेस स्लाइडर और जो वॉल्यूम स्लाइडर है ना उनकी जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा इसके जो कॉर्नर्स है ना वो यहाँ पर राउंड कर दिए गए हैं। प्लस आप लोग देख सकते हो ये जितने भी जो टॉगल्स है ना वो भी आपको काफी ज्यादा राउंड देखने को मिलते हैं। सो इनको हम लोग कहते हैं पिल टाइप शेप की डिजाइन। और वहीं आप लोग देख सकते हो ColorOS 15 का अपडेट, इसकी जो डिजाइन है वो भी आपको लगभग सेम ही देखने को मिलती है, लेकिन आप लोग देख सकते हो जो कॉर्नर्स है ना वो इसके कितने ज्यादा राउंडेड है और यहाँ पर ये जो कॉर्नर्स है ना वो आपको नॉर्मल शेप के अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये एक डिफरेंस है ना वो वन प्लस की तरफ से क्रिएट किया गया है ताकि हम लोगों को पता चल सके कि वन प्लस का स्मार्टफोन है या फिर ओप्पो का स्मार्टफोन है। तो इस टाइप के जो फीचर्स है ना वो आपको मिल जाएंगे। साथ ही में मैं आप लोगों से बात करूं कुछ और एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में, तो फुल कंट्रोल सेंटर है ना गाइस वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा ColorOS 15 update के अंदर। अब आपको दो टाइप के कंट्रोल सेंटर मिलेंगे, एक तो ये वाला और एक और आपको थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा। उससे आप लोग यहाँ पर लेफ्ट और राइट में स्वाइप करोगे सो नोटिफिकेशन और कंट्रोल सेंटर है उसके अंदर आप लोग यहाँ पर स्विच हो पाओगे, जैसे कि आपको आईओएस के अंदर फीचर मिलता है या फिर आप लोग जो हाइपर ओएस का अपडेट आपने देखा होगा, MIUI का अपडेट देखा होगा, उसके अंदर आपको सेम यही वाली चीज मिल जाती है। तो एक तो कंट्रोल सेंटर है वो आपको ऐसा मिल जाएगा और दूसरा कंट्रोल सेंटर है वो आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट फीचर है गाइस वो आपको देखने को मिलेगा कि जो यूआई है ना वो आपको चेंज देखने को मिलेगा। कुछ इसी प्रकार का यूआई है वो आने वाला है। बस यहाँ पर ओप्पो का टेक्स्ट होगा, नीचे आपको ओप्पो का नेम मिल जाएगा कि कौन सा आप लोग फोन यूज कर रहे हो, ColorOS 15 का अपडेट आ जाएगा। बाकी इसी प्रकार का जो लेआउट है ना वो हमें देखने को मिलेगा। और भाई विजेट्स इस बार आपको काफी सारे देखने को मिलेंगे ColorOS 15 update के अंदर। ये सभी विजेट्स आप लोग देख रहे हो ना जो कि ऑक्सीजन ओएस 15 अपडेट के अंदर मिले हैं, सेम यही वाले विजेट्स है वो इंडिया में आपको ColorOS 15 का अपडेट है उसके अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। चार्जिंग एनिमेशन है वो आपको चेंज देखने को मिलेगी। ये वाली charging animation ColorOS 14 update की है और ColorOS 15 update के अंदर हमें चार्जिंग एनिमेशन है वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी। तो काफी एक बड़ा आप लोगों को डिफरेंस है ना वो यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन के अंदर मिलता है। इस अपडेट के अंदर सेटिंग एप्लीकेशन का जो यूआई है ना वो भी हमें चेंज देखने को मिलेगा, जिसकी इमेज है वो गाइज आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हो। अभी वाला आपको याद नहीं है तो दिखा दूं, अभी का जो यूआई है ना वो कुछ इस प्रकार से नजर आता है। काफी कलरफुल ऑप्शन हमें मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ वाला जो कंट्रोल सेंटर है वो एकदम ब्लैक और व्हाइट की थीम के अंदर हमें मिलता है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा क्लासी लगता है। तो गाइज आप लोग बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर कि ये वाले सभी फीचर्स है ना वो आपको कैसे लगे। साथ ही में आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के अंदर काफी बड़ा चेंज है ना वो यहाँ पर इस बार किया है ओप्पो ने और वन प्लस ने। काफी सारी हमें स्क्रीन मिल जाती है, कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं। सो इसके ऊपर मैंने वैसे गाइस कंप्लीट वीडियो बना दी है। अगर आप लोग एक ओप्पो का स्मार्टफोन यूज करते हो तो हमारी इस कंप्लीट वीडियो को वॉच कर लेना, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको जो फीचर्स बताए ना ऑक्सीजन ओएस 15 के, वही सेम फीचर है वो आपको लगभग इंडिया में ColorOS 15 update के अंदर भी मिल जाएंगे। लिंक आपको ऊपर दिखाई दे जाएगी, वॉच कर लेना और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप लोग ओप्पो का टेलीग्राम चैनल है उसको भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।